श्र। ऐलो दोस्तों कैसे आप भी ятель सभी को सबसे पहले भाई सभी को मेरे छोटे बड़े भाई गर फानों को सबसे पहले मैं रक्षवांदन की हर्थिक सुब ऩाम हमारा थर्ड विक चालू हो गया है और थर्ड विक काज हम डे फर्स्ट है जिसमें जी के और करेंट फिर वो कवर करने वाले हैं ठीके सांतियों और साम को आज रिजिनिंग की वीडियो अप्लोड होगा जो कि बहुत ज्यादा इंपोर्टन आपके एर फोर्स एक्जाम 2020 के लिए हो जाता है ठीके तो चलिए शुरू करते आज के अपना क्लास को दिखाए कि पूरा इस क्लास को पूरा देखेएगा आप लोग अगर नहीं देख सकते तो क्या होगा तो दोस्तों सही अंसर क्या होगा तो आश्ट्रेलिया में कोई भी महधीप नहीं कोई भी जो आलमुखी नहीं है ठीक है ठीक है इसलिए बढ़ा अगले कोशन पर लिखाए कि चंपार में परचलित तिनकठिया पध्धति का समद्ध किस खेती से था तो बताना तो उस्ताइम तो तीन भाग उसका ब्रिटिश सरकार ले ती और एक भाग किसानों को दिया जाता तो इसका मतलब क्या था तिन पद्धती जो था यह किस खेती समद्धिता तो बताने आपको गेहूं के खेती जोग की खेती नील की खेती या फिर मक्य की खेती में खेती से बताने आपको तो दोस्तों इसका सही अंसर क्या होगा तो नील की खेती क्या होगा नील की खेती से तिनकठिया पद्धती समद्ध लिखाई कि तक रहा है सदूर्म सिक्ष्थ μंघ्षी अब कोई इसका सही अंसर दोस्क्र सिक्या होला जागा तो अबूल कलाम भारत के पहले अबूल कलाम आजा ठीक है ओर यह लिखा है सरदार बल्डेयों सिंग पहले सिक्छा मंतरी थे पहले सिक्छा मंतरी ठीक है इनको ये कोशन पूछा गया है स्वातांत्र भाड़त के पहले सिख्षमंत्र कौन थे तो सरदार बल्देव सिंग अब हो सकते ही कहीं ये पुछ देपकी बार तो आप इसको याद रख लिएगा ठीक है चलिए भर्द एक लोकोशन पर लिखाए कि तो इसका सही अंसर बताने आपको तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है अपने दोस्तों में सेयर करें और अभी तक जिन्हों ने सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसको लाइक करके हमारा मोटिवेशन लेबल बढ़ा है त तो मैं और अभी ज्यादा कुछ देने की कोशिश करूंगा तो इसका सही अंसर बताने आपको तो इसका सही अंसर क्या हो जाएगा मास्टर सूरी असे कौन थे मास्टर सूरी चटगाओं सस्तरगार डगाइती के इसका में करन्ति कारण दें तो लिखाए कि कॉंग्रेस के अनि 29 के लहवर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी बहुत ज़्यादा इंपोर्टन को से मतलब कॉंग्रेस से कॉस्टन पुछता रहता है ठीके हमेशा कॉस्टन पुछता रहता है इसे तो फूप प्रसिजेश जो ओवर द नाइंटीन ट्वंटीन लहवर सेशन अधिवेशन की अधियक्षता कि थी तो यह किसने का था कि आगे का यह चेक है कि से प्रस्ताव आयत भरत में तो यह किसने कह था ऐ चेक है तो इसका सही आंसर बताना आपको छे नमर का सही आंसर हो जाएगा ठीक है तो चलिए अगले कोशने पढ़ते हैं साथ नमर कोशन लिखाए कि भारत का नियंतरक एवं महालेखा पड़िक छक किसके दोड़ा न्यूक तो होता है मुझे लगता है यह रिपीटेर कोशन मैंने मैंने पहले इसको कड़ा दिया है कोशन तो आपको इसमें कोई दिकत नहीं होने चाहिए ठीक है तो भारत करने लियंतरक में महालेखा प्रच्छे किसके दोड़ा न्यूक कि आता है तो यह न्यूक कि आता है दोस्तों राश्टर जनरल अडिटर का किस समयधान के अनुश्यद में की गई है तो 148 के ठीक है चलिए बरते को कोशन पर लिखाए कि भारत के समयधान की सूची में भासा का उलिह किया गया है साथ आठ नौ तस तो भासा कितने हमारे समयधान में अभी मानेताप्रत भासा कितनी है तो 22 भासा समयधान में हमारे कितनी भासाओं को मानेताप्रत है समयधाने करूप से तो 22 ते शोवी स्वाची से अप्शन दे आपको और उसका सही अंसर बदाने को पूछेगा आप से तो इसका सही अंसर क्या हो जाएगा अंतराष्ट्य नयाले में नियाधिस बनने वाले पर्थम भा इसका तो जो मतलब जज बने थे पहले भारतिया इंटर्नेश्ट्रल कोट अफ जस्टिस इसका हेड़कॉटर कहां पढ़े तो नीदरलेंड दहेग वहां के जगह का नामे दहेग नीदरलेंड में इसका हेड़कॉटर इस ती ते और भारत के पहले आई सीजी कौन थे तो नाग डॉक्टर नागेंदर सिंग ऑक्षन संग्याट डिस का सही अंसर हो जाएगा चलिए बढ़ते एकलो कुशन लिखाए कि भारत रतन से किस ब्यक्ति को किस विदेशी को सवर पर्थम सम्मानित किया गया था और याद रखे मैं एक हिंट देता ह यही पाकिस्तान से थे और इन्हीं को भारत रतन से सम्मानित के सवर पर्थम किसी विदेशी को ठीक है तो आज का हमारा जीके का पॉर्चन कम्लीट हो चुका है दोस्तों तो कैसा लगा हमारा जीके कुशन जो कि लेबल एकदम आपके एयर फोर्स एक्जाम के जैसा ही है ठ चली हम इसके आगे बढ़ते हैं जो हम देखेंगे क्रेंट अफेयर तो करेंट आफएर कि उसलिव करेंट परक अ कैनके ह्यूं कर्सव करंदबंद लिखा Means हमीद बकाय को किसे नयप्रधान मंतरी बनेते हैं अफ्रिकन कॉंटरिगे मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि अफ्रिकन कॉंटरिग से ही तो एक अफ्रिंक आफ्रिकन कॉंटरिग Все और इन्हीं से ही कुछ सकता है कि इस देश के प्रधान मंत्री कौन बनाए तो आइवरी कोष्ट की मुद्रा क्या हो जाती है और एक अफ्रिकन कॉंट्री अगले कोशन पाइट लिखाए कि दो बार मुस्लिम स्वरी पहली बार मुस्लिम महिला अधिकार दिवस्त कब बनाया क्योंकि पिछले साल एक अगस्त को ही ट्रीपल तलाक सुप्रीम कोट के दोड़ा रद्द कर दिया गया था ठीक है तो पहली बार मुस्लिम महिला अधिकार दिवस्त इसी के रूप में मनाया जा रहा है एक अगस्त को ठीक है अगले कोशन पाथ है तीन और कोशन पर लिखा अगस्त सुरू होकर और साथ अगस्त यहां चलेगा विश्व अस्तन पांच सब्ताह दिवस नहीं थिक है अगले कोशन पाहिए कि की काजी ओनिक किस देश के किर्केटर है जिन पर दोस्तार का बेन लगया है तो बेन कोन लगाता है तो नाड़ा लगाता है नेस्नल नहीं करना खेलते समय उसको लेते नहीं पकड़ा जाता है तो वाड़ा ने वर्ड एंटी डोपिंग एजनसी बिश्च्वर उसको कर डे знаем क्रिमड लगा दिया यह त innov Six दो- highway दो साल का अभी कर्केटर पर क्रिकिट खेलने पर बैन लगा दिया गया घू कि अगले कोस्वन पास में लिखाए की जीवानो रोधी प्रतिरूद अनुसंद्हान विक्षित करने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझावत्ता किया है तो जीवानु रोधी प्रतिरोध विख्षित करने की घोष्णा किया या फिर समझावत्ता किया है ठीक है राज्य में ग्रीन एजी पड़्योजना शुरू की गई है तो यहाँ दोस्तो अस्थापित किया रहा है कहां पर तो फ्रांस में अस्थापित किया रहे टूस्तो इसका पुड़िप मैं इंगलिस में नहिं टाइप करा पाया अगर मैं साम्क तक पिढ़िप में टइप रहेगा ठीक इसमें united तो आप लोग टेंशन मत्ते जगा मैं इसको इंगलिस में टाइप कराकर ही आपको दूँगा आप लोग बिल्कु टेंशन मत्त लेए ठीक है तेले भरताइब कोशन पर लखाए कि हाल ही में पीए मोदी के नए सच्चिव कौन बने हैं नए सच्चिव कौन बने तो यह आये स सबस्क्राइब किन रीचर्ड़ और इंगलेंट के और बात्व कहां के लिए टरोपी होगा होगा रिचर्ड's बाठ्सम् ट्रफी किया होगा।रफफष इंगलेंड के और बाथम किया तो इन दोनों के नाम पड़ा हिए टरोफी होगा readingわか्व वीजन ट्रोफी के जगा ले लिया है ठिकि है तई अगला कुस्क्राइक पर लिखाए कि ग्रेट फोटिन किस देस्तों त्वारा किया गया थास मर्पिया गया सन अभियास हैं ग्रेट फही तो इसका सही हैं प्र्फट प्रफट किस्ट देश द्वारा किया गया था सन्य अभियास और इयां के साथ मतलब इरॉन को किया अब इरन अभी हाल में आपना करणसी चंज किया है तो उसके नए करणसी कर नाम क्या है तो तोमान उस नए करणसी और इसने पहली मिलिटरी सेटलाइट नूर लांज किया क्या नूर तो इसको भी आप याद रखें इसे तीन कोशन बनते हैं ठीक है तो आज का हमारा दोनों पोर्शन का एंसर दिजे यह विनको फुस्टन यह था कि अंतराष्ट्रिय बाग दिवस कब मनाये गया तो अंतराष्ट्रिय बाग दिवस मनाया गया आपको बताना है कमेंट बॉक्स में और साम तक आपको रिसन की वीडियो में लगी दोस्तों तो चलिए आज का मड़ा क्लास यहीं पर खत्म होता है क्या आपको यह वाकई आपको क्लास अच्छा लगा तो एक बार दुरूर सेर किजिए इसको अपने दोस्तों अपने साथ आप मंगाता है ठीक तो चलिए साथ यह आज का क्लास हम यहीं पर रखते हैं तब तक लिए जै हिंद जै भारत